Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे जर्मनी को लेके। रिसेंटली हम लोग को पता था कि रशिया के कजान में अभी ब्रिक्स चल रहा था और जैसे ही मोदी जी कजान से लौटे उसके बाद ही हम लोग को देखने को मिला जर्मनी के जो चांसलर है ओलाफ शॉल्स, वो भी इंडिया आए हैं, वो अपने इंडिया विजिट पे। एग्जैक्टली इसके पीछे रीजन क्या है और अचानक से क्या हो गया, या फिर जर्मनी को लेकर ऐसा कुछ हाईलाइटेड भी नहीं हो रहा था हम लोग को पास्ट में अगर देखें कुछ news भी इतना कुछ खास नहीं आ रहा था। तो अभी जो है जर्मनी के जो चांसलर है, ये जर्मनी के पी एम है, मगर ये जो प्राइम मिनिस्टर टर्म है ये जर्मनी में यूज नहीं किया जाता, उसके बदले जो यूज किया जाता है वो है चांसलर। तो जर्मनी के जो चांसलर है वो अपने तरफ से इंडिया के विजिट में है, वो मोदी जी से भी मिलने वाले हैं। ऑन the other side अगर देखा जाए तो इसके पीछे बहुत सारे मेजर रीजन है, एक एक करके आपको बताते हैं। पहला जो है, जर्मनी ने अपने तरफ से इंडिया को रिसेंटली एक स्पेशल स्टेटस दिया है। क्या स्पेशल स्टेटस? जर्मनी ने अपने तरफ से इंडिया को मिलिट्री परचेज के लिए एक स्पेशल स्टेटस दिया है, जिससे जर्मनी का कहना है कि जर्मनी का जो स्पेशल सोफिस्टिकेटेड मिलिट्री टेक्नोलॉजी है वो दुनिया में सिर्फ लिमिटेड कंट्री के साथ शेयर करते हैं और प्रेजेंटली अगर देखा जाए इंडिया उनमें से एक है। मतलब आगे जाके इंडिया और जर्मनी मिलिट्री इक्विपमेंट्स को लेके एक साथ काम करेगा और हो सकता है कि ये जो मतलब डिफेंस डील है जर्मनी के साथ, जो डिफेंस डील हम लोग का होता था या अभी अभी भी जो डिफेंस डील होता है, इसमें हम लोग को और भी कुछ देखने को मिले। तो ये सब सुन के आप बोल ही सकते हैं कि क्या ये स्पेशल स्टेटस देने के लिए ओलाफ शॉल्स इंडिया में आए, एग्जैक्टली यह क्या रीजन है? ये तो एक रीजन था, इसके अलावा भी बहुत सारे रीजन है। जो दूसरा रीजन है वो है सबमरीन। इंडिया को प्रेजेंटली जरूरत है छह सबमरीन्स का। ये न्यूक्लियर सबमरीन्स नहीं है, ये सिर्फ नॉर्मल सबमरीन्स है, मतलब जो डीजल सबमरीन्स जो इलेक्ट्रिक पावर बनाता है उसके बाद वो चलता है, वैसे ही छह सबमरीन्स को इंडिया को अभी इंडिया का जरूरत है। अब ये सबमरीन्स इंडिया को कौन सप्लाई करेगा या फिर ये सबमरीन्स इंडिया के साथ मिलकर कौन इंडिया में बनाएगा, इसको लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन है। आज के डेट में अगर हम लोग देखें दो कंट्री इस रेस में खड़े हुए हैं, एक है आपका जर्मनी और दूसरा जो है वो है आपका स्पेन। तो जर्मनी ने अपने तरफ से एक स्टेप एडवांस लिया और जर्मनी के जो चांसलर है वो ऑलरेडी इंडिया को स्पेशल स्टेटस भी प्रोवाइड किया, अभी वो इंडिया भी विजिट कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर देखा जाए जर्मनी चाहता है कि ये जो सबमरीन्स डील है, ये सबमरीन्स डील टोटल आपका पाँच पॉइंट आठ बिलियन डॉलर का है, तो आप समझ ही सकते हैं कितना बड़ा डील है। ये डील जो है ये जर्मनी को मिल जाए। सिर्फ यही नहीं, जर्मनी ने अपने तरफ से अपने पार्लियामेंट में एक व्हाइट पेपर रिलीज किया है, जिस पेपर का नाम है फोकस ऑन इंडिया। और इस पेपर को अगर आप पढ़े, ये इंटरनेट में अवेलेबल है, तो बहुत सारा पॉइंट आपको पता चलेगा। इनमें से one of the major point है, जर्मनी का कहना है कि जर्मनी आगे जाके रशिया को रिप्लेस करेगा इंडिया के तरफ से एज ए defense partner. मतलब हम लोग को पता है कि रशिया के साथ हम लोग का जो डिफेंस डील है काफी पुराना है, बहुत सालों से चलते आ रहा है, अभी भी हो रहा है। On the other side Germany का कहना है कि आगे जाके जर्मनी जो है रशिया को रिप्लेस कर देगा और इंडिया को फ्रीडम दिलाएगा रशिया के जो अलायंस है उसके साथ। एग्जैक्टली इंडिया ये नहीं चाहता है, ये जो मतलब बोला गया है, ये व्हाइट पेपर जो जर्मनी के तरफ से बोला गया है उसी में ये सब कहा गया है। तो जो भी है, जर्मनी ने अपने तरफ से इंडिया को एक स्पेशल स्टेटस दिया। उसके बाद अगर देखा जाए उन लोगों के पार्लियामेंट में सबके सामने ये व्हाइट पेपर लाया, जो उन लोगों के जो पार्लियामेंट के मेंबर है वो लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया, तो एक बड़ी बात है और ये एक अच्छी बात है। तो ये सब सुनने के बाद आप कह ही सकते हो कि भैया ये सब जो किया है ये तो मक्खन लगा रहा है, और ये सब जो डील वील आप बोल रहे हो, जो भी व्हाइट पेपर ये सब किया है कि भाई अभी जो सबमरीन का डील है वो हम लोग को दे दो, इतना बड़ा डील है, अगर मिल जाएगा तो कंट्री का कुछ प्रॉफिट हो जाएगा। आज के डेट में अगर देखिए हम लोग, जर्मनी जो है यूरोप में इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। मतलब जितना भी यूरोपियन कंट्रीज है उनमें से सबसे ज़्यादा जो ट्रेड होता है इंडिया का वो है आपका जर्मनी के साथ। तो नो डाउट जर्मनी चाहेगा कि ये जो ट्रेड है ये और भी बढ़े। आज के डेट में जर्मन जो कंपनीज है वो लोग बहुत ही इंटरेस्ट शो कर रहा है कि भाई हम लोग को इंडिया में जाना है, इंडिया में हम लोग को बिजनेस बनाना है। ऑन the other side उन लोगों का कहना है कि भाई इंडिया में जो पॉलिसीज है वो अगर थोड़ा सा मतलब कुछ ज़्यादा स्ट्रेंथ है, वो अगर थोड़ा सा ईजी हो जाते हैं, जो जैसे हम लोग कहते हैं ईज टू एक्सेस, अगर जो बाहर के कंपनीज है वो लोग अगर इजीली इंडिया में आके अपने तरफ से ये बिजनेस सेटअप कर सकता है तो at that point of time Germany बहुत इंटरेस्टेड है। मगर ये सब के बाद भी इंडिया का जो स्टैंड है, इंडिया का स्टैंड है कि भाई हम लोग आपको अगर डील दे सकते हैं मगर उससे पहले हम लोग को कुछ चीज़ देखना पड़ेगा, इसमें एग्जैक्टली इंडिया का क्या प्रॉफिट है। नो डाउट अगर हम लोग ये डील स्पेन को देते तो ऑब्वियसली स्पेन भी हम लोग को कुछ स्पेशल ऑफर करेगा। अभी जर्मनी अपने तरफ से इंडिया को ये व्हाइट पेपर या फिर ये स्पेशल स्टेटस, इसके अलावा भी इंडिया को और क्या ऑफर करने वाला है ये हम लोग को देखने को मिलेगा। इसके अलावा भी अगर जर्मनी ये प्रोवाइड नहीं करता है, एग्जैक्टली इंडिया का एक्सपेक्टेशन क्या है। इंडिया का बहुत सारा एक्सपेक्टेशन है क्योंकि पैसा जो है वो हम लोग दे रहे हैं, हम लोग बाहर है, ऑब्वियसली हम लोग का एक्सपेक्टेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा होगा। इस हिसाब से अगर देखा जाए इंडिया का एक्सपेक्टेशन है इंडी जर्मनी आज के डेट में इंडिया में आके इन्वेस्ट करे, इन्वेस्ट करे और जर्मन कंपनी जो है वो इंडिया में इन्वेस्ट करे, जिस इन्वेस्टमेंट के वजह से इंडिया में जॉब क्रिएट हो और आगे जाके इंडिया में अगर जॉब क्रिएट होता है at that point of time India सोच सकता है कि ये डील जर्मनी को प्रोवाइड किया जाएगा या नहीं, या फिर कोई और कंट्री, फॉर एग्जांपल अगर स्पेन को प्रोवाइड किया जाएगा। अगर हम लोग देखें कंपैरिजन में जाए स्पेन के साथ जर्मनी का तो वो एक अलग ही चैप्टर है, उसमें बहुत कुछ आप लोग अलग से जानने को मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि इस बारे में और भी जानना है तो आप, आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें इंडिया का जो एक्सपेक्टेशन है कि जर्मनी आके इंडिया में इन्वेस्ट करे, पास्ट में अगर हम लोग देखें तो जर्मनी ने उस लेवल पे इंडिया में कोई इन्वेस्टमेंट अभी तक भी किया नहीं है। दूसरा जो कंट्रीज है अगर हम लोग देखें कि इंडिया में आ रहा है, उन लोगों का कंट्रीज के जो कंपनीज है वो लोग इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मगर जर्मनी के उस लेवल पे कोई इन्वेस्टमेंट किया नहीं। आप बोल सकते हैं कि भैया हम लोग तो बहुत सारे जर्मन कार्स जो है वो हम लोग इंडिया में ड्राइव करते हैं, तो ये बात भी सही है, बट एग्जैक्टली अगर ओवरऑल इन्वेस्टमेंट देखें तो ये बहुत ही एक लिमिटेड है। अगर इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग करना है, इंडिया में जाके वो सामान को बेचना है, इंडिया में मतलब जो मैं कंपनी चलाने के लिए जो भी मैन पावर चाहिए वो इंडिया से अगर प्रोवाइड करते हैं तो ऑब्वियसली इंडिया उसमें इंटरेस्टेड होगा। अगर आप लोगों को हम लोगों से कुछ चाहिए तो ऑब्वियसली ये तो जियोपॉलिटिक्स है, इसमें आपको पता ही है एक हाथ से देना है एक हाथ से लेना है। तो ये clean and clear policy है इंडिया का, जो कि आज के डेट में अगर देखा जाए काफ़ी सही है और ये होना भी चाहिए। मगर जर्मनी के तरफ से अभी भी इसको लेके उस लेवल पे कुछ बोला नहीं गया है। जर्मनी ने पहले ही अपने तरफ से इंडिया को बोला गया कि हम लोगों को हम लोग एक स्पेशल स्टेटस दे रहे हैं, क्योंकि हम लोग के साथ आप लोगों का जो डिफेंस रिलेटेड डील होता है ये बहुत ज़्यादा होता है, इसके लिए आप लोगों को स्पेशल टेक्नोलॉजी शेयर करेंगे। ये सब सुनने के बाद आप ये भी पूछ सकते हो कि भैया ये जो नॉर्मल सबमरीन है, डीजल सबमरीन है, ये तो थोड़ा सा पुराना टेक्नोलॉजी है, इंडिया ऑलरेडी जो सबमरीन है न्यूक्लियर सबमरीन में घुस गए, तो फिर से ये सब सबमरीन क्यों? आज के डेट में अगर देखा जाए जर्मनी के पास जो टेक्नोलॉजी है उस टेक्नोलॉजी के अनुसार जर्मनी एडवांस न्यूक्लियर सबमरीन बना नहीं पाएगा, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी जर्मनी के पास नहीं है। एडवांस न्यूक्लियर सबमरीन्स के लिए एक अलग सा वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा हूँ, चैनल में जाइए, चैनल में ढूंढिए कौन सा वीडियो के बारे में बात कर रहा हूँ, फिर कमेंट कीजिए कि भैया आप ये वीडियो को बोल रहे थे, तब जाके पता चलेगा एग्जैक्टली आपको इस टॉपिक में कितना इंटरेस्टेड है। और अगर आप नहीं ढूंढेंगे तब तो ये पता ही चल जाएगा कि भाई हाँ ठीक है ये वीडियो देखना था देख लिए, और जब होगा फिर से कुछ हाईलाइट होगा तब जाके हम लोग उस वीडियो में कंसंट्रेट करेंगे। तो जो भी है उसको एक साइड में रखते हैं। On the other side presently हम लोग को देखने को मिल रहा है कि जर्मनी हम लोग के साथ जो टेक्नोलॉजी शेयर कर रहा है ये है एग्जैक्टली आपका डीजल पावर जो सबमरीन है उसको लेके। तो नो डाउट जर्मनी को ये डील चाहिए। On the other side Germany का ये जो व्हाइट पेपर के बारे में मैं बात कर रहा था, उस व्हाइट पेपर को अगर आप देखें तो आपको उसमें पता चलता है कि जर्मनी ने कहा है उस व्हाइट पेपर में कि आगे जाके जर्मनी के तरफ से इंडिया में बहुत सारे इन्वेस्टमेंट होगा। इंडिया के जो सिविल सोसाइटीज है, मतलब जैसे कि आप कोई एन जी ओ को पकड़ लीजिए, ये सारे चीज़ों में जर्मनी अपने तरफ से आगे जाके इन्वेस्टमेंट करेगा, इन लोगों को और भी स्ट्रेंथन मतलब और भी पावरफुल करने का कोशिश करेगा। बात थोड़ा सा खटक नहीं रहा है कि भाई अगर आपको इन्वेस्ट करना है, आप कोई एक फैक्ट्री बिठाओ फिर वहाँ प्रोडक्शन करो, अचानक से इंडिया के सिविल सोसाइटीज़ को लेके आप लोगों को इतना चिंता क्यों है? तो आपको क्या लगता है एग्जैक्टली जर्मनी का ये जो पॉइंट है कि भाई इंडिया के जो सिविल सोसाइटीज़ है उन लोगों को स्ट्रेंथन करना है, आगे उन लोगों के साथ जर्मनी का जो रिलेशन है और भी गहरा करना है, जर्मनी के जो सिविल सोसाइटीज़ है, तो ये बात को आप एग्जैक्टली कैसे ले रहे हैं? आपको क्या मतलब इसके पीछे आपको क्या लगता है जर्मनी ये क्यों करना चाहता है? जैसे कि हम लोगों को पता है कि एक यूरोपियन कंट्री है, ऑन the other side उन लोगों का सोच है कि आगे जाके इंडिया में वो लोग जब आएंगे मतलब एक्टिवली और भी सिविल सोसाइटीज़ को हेल्प करेंगे ग्रो करने के लिए। एग्जैक्टली क्या ज़रूरत है? अगर आपको ज़रूरत है, ऑब्वियसली आप अगर बाहर से इंडिया में आते हो तो आपको तो चाहिए पैसा, तो इसके लिए आप तो करोगे बिजनेस, फिर अचानक से आप इंडिया के सिविल सोसाइटीज़ पे क्यों इतना इंटरेस्ट शो कर रहे हो?
अगर आपको इस बारे में कुछ पता है तो कमेंट कीजिए, अगर नहीं पता है तब भी कमेंट कीजिए। इससे हो सकता है कि आगे जाके हम लोग को और भी कुछ जानने को मिले, या फिर मैं भी अपने तरफ से ढूंढने का कोशिश करूं, या फिर कोई news आ जाए। ऑन the other side अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। डिफरेंट इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस वहाँ आपको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है, जिससे आपको सबसे ज़्यादा मतलब जिसके साथ आप सबसे ज़्यादा कनेक्टेड हो, उसके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। ऑन the other side हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। और जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा।